आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं इन्फोसिस स्टॉक के बारे में। आई होप कि आप सभी लोग काफी इफेक्टिवली ट्रेड कर पा रहे हैं। अगर जो लोग काफी ध्यान से मेरे एपिसोड को देखते हैं, शायद उनको पता हो कि हमने 1490 के प्राइस से अपना व्यू बुलिश आपसे शेयर किया और इस समय स्टॉक देखेंगे तो 1573 के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है और आज स्टॉक में मोर देन 2% तक की तेजी दिखी है। और एज एक्सपेक्टेड ये ट्रेंड आपको 1640 तक के लेवल्स भी दिख सकते हैं क्योंकि व्यू काफी विजिबल है। इसके साथ ही इस समय अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडर इस स्टॉक में एसएल लेना चाहते हैं तो 1550 के एसएल को ट्रेल करेंगे। 1590 के लेवल को रिस्पेक्ट करता है तो ये टेक्निकल इंडिकेटर है। यहाँ पे जो भी टेक्निकल फॉलोअर है वो अगेन एज अ बायर आएंगे और स्टॉक को 1642, 70 80, 1670 80 तक के लेवल्स लेकर के जा सकते हैं। लेकिन थोड़ा कॉशन रहेंगे क्योंकि ट्रेंड काफी विजिबल रहा 1490 से। तो एक यहां से देखें तो एक ब्रेकडाउन जो कि बाय ऑन डिप्स ही रहेगा वो दिख सकता है 1550 तक के लेवल के लिए। लेकिन बिल्कुल भी जो इन्वेस्टर हैं या जिनका होरिजन मोर देन 1 मंथ का है तो वो बिल्कुल पैनिक नहीं करेंगे। 1550 का अगेन बाइंग अपॉर्चुनिटी होगा। जो ऑप्शन ट्रेडर हैं या डेरिवेटिव्स ट्रेडर हैं वो 1550 के एसएल को ट्रेल करेंगे। इसके नीचे अगर सस्टेन करता है तो फिर थोड़ा बहुत पेनफुल हो सकता है। और इसके साथ ही CMS Info one of my best stock from mid cap जो आईटी स्टॉक है, यहां देखेंगे मिड कैप क्या आप इसको स्मॉल कैप भी कह सकते हैं। इस समय इस स्टॉक का प्राइस देखें तो 331 का है, 7% का अपट्रेंड दिखा, हालांकि 292 पे आज ट्रेड हो रहा था। रिजल्ट जो है वो big beat year on year basis और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी देखने को मिला है। एफआई की अच्छी खासी होल्डिंग है। तो यहां से देखें ट्रेंड, मैं इस स्टॉक को 240 के प्राइस से कंटिन्यूअस रिकमेंड कर रहा हूं। इस समय 335 का है और एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दिखा है, 390 400 तक के इजी लेवल्स दिखेंगे। तो बिल्कुल पैनिक सेलिंग नहीं करें, पोजीशन बनाए रखें।